नमस्कार दोस्तो दे लर्नर कॉन्ट में आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में दोस्तो अपन करेंगे आरपियस ही फस्ट ग्रेड का जो फस्ट पिपर है हिस्ट्री का उसमें गुप्त कालीन कला, शाहित्य और विज्ञान पिछले वीडियो के अंदर दोस्तो अपन मोरे दोस्तों ने शेयर जरूर किया गरें आप जितने भी आपके पास टेलिग्राम गूरूफ है वाट्शब गूरूफ है या फेस्बूक पे आप सेयर जरूर करें पिछले वीडियो को भी आपने शेयर नहीं किया आप सेंबल रिक्वेस्ट आप सेयर कीजिए आप सेयर करोगे तभी मनोबल बढ़ता है नेक्स्ट वीडियो बढ़ाने के लिए बहुत मेहनत है दोस्तों पूरे के पूरे इपोर्टेंट परशन है तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की क्लास पहला परशन देखिए आपके सामने स्क्रीन के उपर ये रहा पहली बार किस काल में मंदर निर्माड शुरू हुआ पहली बार किस काल में मंदर निर्माड शुरू हुआ गुप्त काल मोरे काल कुशान काल या इन मेशे कोई नहीं तो देखे दोस्तों इसका राइट अंतर के हो जाएगा पहली बार किस काल में मंदिर निर्माड शुरू हुआ था तो गुप्त काल में शुरू हुआ था एई वाला उपसन है वो राइट हो जाएगा पुरी डीटेल इसके बारे में बताओं दोस्तों आपको तो जो गुप्त काल है इसके अंदर मंदि निर्माड है वो सबसे पहले शुरू हुए थे अधिकांस ते मंदिर विश्णू के बढ़ाए गए थे और बाकी दोस्तों मैं बताऊंगा नहीं क्योंकि यहां से प्रसन उठाएंगे हैं तो नेक्स देकि आगला प्रसन आपके सामने स्क्रीन के उपर आज़ रहा गुप्त क में अधिकांस मंदिर है वो किस सेली के अंदर बने हुए हैं तो नागर सेली में बने हुए हैं बै है वो राइट हो जाएगा अधिकांस मंदिर है वो नागर सेली में बने हुए हैं लेकिन कुछ मंदिर है वो बेसर सेली में भी बने हुए हैं याद रखना कुछ मंदिर है वो बेसर सेली में बने हुए है मुक्यत है अधिकांस्त मंदिर है पुर्नागर सेली में बने हुए है अगला प्रशन देखे आपके सामने स्क्रीन के उपर ये रहा गुप्त काल में अधिकांस्त मंदिर किसके बने हुए है गुप्त काल में अधिकांश मंदिर किस के बने हुए है शिव पारवती, विष्णू, राम लक्ष्मन या कोई नहीं तो गुप्त काल में जो अधिकांश मंदिर है वो दोस्तो किस के बने हुए है तो इसका राइटांस हो जाएगा भगवान विष्णू के बने हुए है अधिकांस मंदिर है वो भगवान विष्णू के बने हुए है गुप्त काल के अंदर अगला प्रसंद देखें आपके सामने स्क्रेन पर यह रहा तिगवा का विश्णु मंदिर किस राज्य में इस्थित है उत्तर परदेश, मद्यपरदेश, राजस्तान या करनाटक तो इसका राइटांसर क्या हो जाएगा मद्यपरदेश में तिगवा का विश्णु मंदिर है ये मद्यपरदेश के अंदर इस्थित है याद रखना मंदिर भूमरा का शिव मंदिर पीपरिया का विश्णु मंदिर ये सारे के सारे मद्य परदेश में हैं जो तिगवा का विश्णु मंदिर है ये दोस्तों समुंदर गुप्त ने बनवाया था याद रखना किस ने बनवाया था समुंदर गुप्त ने बनवाया था ये पूर प्रदेश, पिहार, उत्रपरदेश या जारखन तो इसका राइटांस रो जाएगा देवगड का दशाउंतार मंदिर है ये दोस्तों कहा इस्तित है उत्तरपरदेश उत्तरपरदेश में भी यदि आप से पूछ ले तो ललित पूर जांसे में इस्तित है ये विष्णू से अवस्ता में है देवगड का जो दशावंतार मंदिर है ये विश्णू का मंदिर है और विश्णू दोस्तों इसमें सया नवस्ता में है ध्या रखना किस अवस्ता में सया नवस्ता में और दोस्तों गुप्त काल की जो मंदिस तापते की जो सारी विश्यस ताई है वो इस मं मंदीर को स्रोस्त्रेस्ट मंदीर कहते हैं नागर से लिए का यह पहला पुराता प्रमाण है अगला प्रसें देख आपके सामने स्क्रीन के ऊपर यह रहा इलोरा कि力 किर शणी स्राजर में शिर्द्द hack इलोरा की गुफाएं किस राजे में इस्तित है मद्य प्रदेश महाराष्ट करनाटक या उत्र प्रदेश तो इसका राइटांस हो जाएगा दोस्तो इलोरा की गुफाएं है ये महाराष्ट राजे में इस्तित है किस राजे में महाराष्ट राजे में इस्तित है इलोरा की गुफाएं किस राजे में इस्तित है महाराष्ट राजे के अंदर इस्तित है वेरी वेरी पोर्टेंट है आप इस चीज को ध्यान में रखना इसके अलावा अजन्ता की गुफाएं है अजन्ता की गुफाएं भी दोस्तो माराष्ट राजे में इस्तित है उद्देगिरी की गुफाएं मद्यपरदेश में इस्तित है उद्देगिरी की गुफाएं है वो मद्यपरदेश में है अगला परसन देखे आपके सामने स्क्री रचना है किस की है वामन की रचना है काव्यालंकार रचना वामन की और दोस्तों जो अजन्ता की गुफाएं है उसमें कुल गुफाएं है आप से पूछ ले तो 30 वैसे दोस्तों 29 है 29 पूरण है एक पूरुण गुपा है जिन में से 24 विहार पांच चेते हैं ये चीज़ आप किस मुगल साशक का उलेक उतकीरण है अच्छा परसन है शुमुंदर गुप्त की प्याग फ्रसस्ति पर किस मुगल साशक का लेक उतकीरण है अकबर जहांगीर साजहां दाराशिकुह तो इसका रैट अंसर क्या हो जाएगा आठ का बैवाला उप्सन राइट हो जाएगा जहांगीर अगला परसन देखे आपके सामने स्क्रीन के उपर यह रहा कौन सा चिन्नी यात्री गुप्त काल की दसा का वर्णन करता है कौन सा गुप्त कालीन दसा का वर्णन करता है वेनिशांग फायान इच्छिंग या कोई नहीं तो इसका रैट आंसर क्या हो जाएगा बेवाला उपसन है वो रैट हो जाएगा नेक्स्ट परसन देखे आपके सामने स्क्रीन के उपर यह रहा हस्त आयूर्वेद गरंत किसका है हस्त आयूर्वेद गरंत है यह किसका है नागारजुन पालकाव्यम भ्रह्मगुप्त या कोई नहीं बहुत अच्छा परसन है यह हस्त आयूर्वेद गरंत है यह किसका है जल्दे से आप बता दीजिए तो यह है पालकाव्यम का किसका है हस्त आयूर्वेद है यह पालकाव्यम का गरत है दोस्तों इसके अंदर हातियों की चिकिश्या का वर्नन किया गया है हातियों की चिकिश्या का वर्नन किया गया है न नागारजुन, सालिहोत्र, अगला प्रसंदेख्या, आपके सामने स्क्रेंन के उपर ये रहा, पहले कोंसे विद्वान थे, जिनोंने गڈित हुय खगोल को अलग किया, आरे भट वरहा मिहीर ब्रहम गुप्त या वागभट बहुत इचा प्रसन है दोस्तों ये जल्दी से आप इसका उत्तर है वो बताईए तो बारा का राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा आरे भट ऐवाला उप्सन है वो राइट हो जाएगा आरे भट आरे भट की थोड़ी दोस्तों जानकारी ले लेते हैं आरे भट आरे भट की दिबात करें दोस्तों तो इनका जनम हुआ था पाठली पुत्र कुशुमपूर पाठली पुत्र में और शिक्षा दोस्तों इनकी नालंदा में हुई थी गणित और खगोल विग्यान से ये मिन्ट होती है ठीक है आगे सेकिंड भी बताया थे दोस्तों इन्होंने कुछ और दोस्तों ये पहले विद्वान थे जिन्होंने गणित वे खगोल को अलग किया था इनको बीजगनित का जनक भी कहा जाता है पाई का मान बताया था दोस्तों इन्होंने तो ये दोस्तों आरे भट थे इनकी आरे भटियम रचना है अगला प्रशन देखे आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा निमन में से कौन सा सुमेलित नहीं है ये सारी पुष्ट के एक साथ बढ़ा दी दोस्तों मैंने एक मिन्ट ये छोटा कर देता हूँ निमन में से कौन सा सुमेलित नहीं है तो देखे इधर लेक्रक है इधर पुष्ट के है छुद्रक मर्च कटिकम विष्णु सरमा पंस्तंतर विषाकदत मुद्राराक्षषवे देवी चंदर गुप्तम किराता अरजुन भार्वी अमर्शिंग अमर्कोष और कामंदक नितिशार और इधर देखे दोस्तों वात्सायन कामशुत्र शुबंदु है दोस्तों ये शुबुद्धी नहीं है वरतकथा मंदरी की रचना की दिशमेंदर ने ठीक है तो छुद्रक मरच कटिकम सही है विष्णु सर्मा ने पंस्तंतर लिखा सही है विषाकदत ने मुद्राराक्षषवे देवी चंदर गुप्तम लिखा सही है ये इधर किताब लिखती दोस्तो लेखा की जगे गलती से तो किराता अरजूनियम है ये रचना है भारवी की और अमर शिंग ने दोस्तो अमर कोश लिखा था कामंदक ने नीति सार लिखा था वात्साय ने कामसुत्र लिखा था शुबंदु ने दोस्तो वास्वद्धता लिखा था और वर्दकता मंदरी चमेंदर की है जो मुरेकाल से समन्दित है अगला प्रसन देखिया आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा कुमार संभो किस्य समन्दित है कुमार संभो किस्य समन्दित है तो कुमार संबो है दोस्तो ये कालिदास से समंदित है कालिदास का महाकावी है कुमार संबो और कुमार संबो है ये सिव पारवती से समंदित है सह वाला उप्शन राइट हो जाएगा सिव पारवती से समंदित है कुमार्शंबो 17 सरग है इसमें शिव पारवत्ती की दोस्तों प्रेम कहाने का इसमें वर्नन है यानि विरोध वर्मन है इसमें शिव पारवत्ती की प्रेम कहाने का और कालिदास के बारे में इदी बात करें दोस्तों तो कालिदास ने कई रचना है कालिदास की रितुसार दूत ये खंड कावे है इनका रगुवस कुमार स्रम वहा कावे है तीन नाटक निकेते मालिव कागने मित्रम अभी ग्यान सा कुंतलम विक्रमो वसरगी है और इसके लाँ दोस्तों कुंतले स्वर देते है जो तिश विद भरन ये इनकी कुछ अरचना है कालिदास की अगला प्रशन देखे आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा और आज का अन्तिम परसन परसन ये है मरना सन की राजकुमारी का चित्र किस गुफा से शमंदित है 17 नमबर, 16 नमबर, 19 नमबर या 29 नमबर तो मलड़ा सन की राजकुमारी से समन्दी जोस्तो गुफा संख्या सोडा है बहुत important है मलड़ा सन की राजकुमारी गुफा संख्या सोडा या जनता की एक गुफा है दोस्तो गुफा संख्या सोडा और गुफा संक्या सोडा मर्डा संकी राजकुमारी की चित्र के लिए फेमस है तो ये था दोस्तों का अपना गुप्त काल वाला टोपिक गुप्त कालीन कला साहिते और विज्ञान ये कैसा लगा मुझे कमेंट बोक्स में जुरूर बताना फिर मिलते हैं एक नए वीडियो क साथ तब तक जै हिंज जै भारत